देश के पहले प्रधानमंत्री jawaharlal nehru, जिन्हें आधुनिक भारत के निर्माताओं में से एक माना जाता है। pandit jawaharlal nehru शांति और समृद्धता के सबसे बड़े समर्थक थे। पंडित नेहरू को सिर्फ उनके राजनीतिक करियर के लिए ही नहीं, बल्कि बच्चों के प्रति प्रसिद्धि के लिए भी जाना जाता है। वे बच्चों से उतना ही प्यार करते थे जितना कि लाल रंग के गुलाब से। आइए आज के इस वीडियो में हम आपको pandit jawaharlal nehru की jeevani के बारे में बताते हैं। pandit jawaharlal nehru का जन्म चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी को इलाहाबाद में हुआ था। उनके पिता का नाम मोतीलाल नेहरू था, जो पेशे से एक वकील थे और दो बार अध्यक्ष के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पद पर रहे थे, और माता का नाम स्वरूप रानी। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा अपने घर पर निजी शिक्षकों से प्राप्त की। पंद्रह साल की उम्र में वे इंग्लैंड चले गए और हैरो में दो साल रहने के बाद उन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में एडमिशन लिया, जहां से उन्होंने नेचुरल साइंस में ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त की। आपको बता दें कि छब्बीस साल की उम्र में पंडित नेहरू की शादी सोलह साल की कमला कौल नाम की कश्मीरी ब्राह्मण लड़की से हुई थी। कमला कौल के पिता पुरानी दिल्ली के एक प्रतिष्ठित व्यापारी थे। दोनों की शादी सात फरवरी उन्नीस सौ सोलह को हुई थी। वर्ष उन्नीस सौ बारह में भारत लौटने के बाद वे सीधे राजनीति से जुड़ गए। यहां तक कि छात्र जीवन के दौरान भी वे विदेशी हुकूमत के अधीन देशों के स्वतंत्रता संघर्ष में रुचि रखते थे। वर्ष उन्नीस सौ बारह में ही उन्होंने एक प्रतिनिधि के रूप में बांकीपुर सम्मेलन में भाग लिया था। उन्नीस सौ उन्नीस में इलाहाबाद की होम रूल लीग के सचिव बने। उन्नीस सौ सोलह में वे महात्मा गांधी से पहली बार मिले, जिनसे वे काफी प्रेरित हुए। उन्होंने उन्नीस सौ बीस में उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में पहले किसान मार्च का आयोजन किया। उसके बाद उन्नीस सौ बीस और बाईस के दौरान असहयोग आंदोलन के सिलसिले में उन्हें दो बार जेल भी जाना पड़ा था। वर्ष उन्नीस सौ छब्बीस में मद्रास में कांग्रेस में आज़ादी के लक्ष्य के लिए प्रतिबद्ध करने में नेहरू की एक महत्वपूर्ण भूमिका थी। उन्नीस सौ अट्ठाईस में लखनऊ में साइमन कमीशन के खिलाफ एक जुलूस का नेतृत्व करते हुए उन पर भी लाठीचार्ज किया गया था। उसी वर्ष उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता लीग की स्थापना की एवं उनके महासचिव भी बने। इस लीग का मूल उद्देश्य भारत को ब्रिटिश साम्राज्य से पूर्णतः अलग करना था।
इसके साथ ही आपको बताएं कि पंडित नेहरू को वर्ष उन्नीस सौ तीस और पैंतीस के दौरान नमक सत्याग्रह एवं कांग्रेस के अन्य आंदोलनों के कारण कई बार जेल भी जाना पड़ा था। इस दौरान उन्होंने स्वतंत्रता की जोर शीर्षक से अपनी आत्मकथा लिखी, जो वर्ष उन्नीस सौ छत्तीस में अमेरिका में प्रकाशित भी हुई थी। उन्होंने डिस्कवरी ऑफ इंडिया और ग्लिम्पसेज ऑफ the world दो किताबें लिखी थी, जो भारत के साथ साथ दुनिया के बारे में उनके अपार ज्ञान को दर्शाती है। पंडित नेहरू ने भारत को युद्ध में भाग लेने के लिए मजबूर करने का विरोध करते हुए व्यक्तिगत सत्याग्रह किया, जिसके कारण उन्नीस सौ चालीस को उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। फिर अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को मुंबई में हुई अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक में पंडित नेहरू ने ऐतिहासिक संकल्प भारत छोड़ो को कार्यान्वित करने का लक्ष्य निर्धारित किया। उन्नीस सौ छियालीस में चौथी बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। वहीं भारत के प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में jawaharlal nehru ने एक अंतरिम सरकार का गठन किया। इसके साथ चौदह अगस्त का वो ऐतिहासिक दिन जब रात शुरू होते ही आज़ादी का समारोह शुरू हो गया था। इस समारोह के मुख्य वक्ताओं में से एक pandit jawaharlal nehru भी थे, जिन्होंने आधी रात को कहा, अब हम आज़ाद हैं, जिसे सुनकर हर एक भारतीय की आंखें नम हो गई थी। भारत की आज़ादी के बाद बच्चों और युवाओं के लिए पंडित नेहरू ने काफ़ी अच्छे काम किए। जब वे प्रधानमंत्री बने तो उनकी पहली प्राथमिकता बच्चों की शिक्षा ही थी। युवाओं के विकास और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए भारत में उन्होंने विभिन्न शैक्षणिक संस्थानों जैसे कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि Indian Institute of Technology I I T, Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan AIIMS और भारतीय प्रबंधन संस्थान आई I am की स्थापना की और देश को आधुनिक बनाने में अहम भूमिका निभाई। उन्होंने विशेष रूप से बच्चों के लिए स्वदेशी सिनेमा बनाने के लिए उन्नीस सौ पचपन में चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी इंडिया की स्थापना की। उन्होंने पंचवर्षीय योजनाओं का शुभारंभ कर भारत में उद्योग के एक नए युग की शुरुआत भी की थी। इतना ही नहीं, निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा, बच्चों को भारत में कुपोषण से बचाने के लिए बच्चों में दूध सहित मुफ्त भोजन को भी शामिल किया। chacha nehru का कहना था कि बच्चे देश का उज्जवल भविष्य हैं। केवल सही शिक्षा, देखभाल और प्रगति के रास्ते पर उनको चलाकर एक नया जीवन दिया जा सकता है। jawaharlal nehru के शब्दों में अगर कहें तो आज के बच्चे कल का भारत बनाएंगे। जिस तरह से हम उन्हें पालेंगे वही देश का भविष्य तय करेगा।
छह जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को वे चौथी बार कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे एवं उन्नीस सौ इक्यावन से चौवन तक तीन और बार वे इस पद के लिए चुने गए थे। सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ को दोपहर एक बजकर चौवालीस मिनट पर नेहरू ने आखिरी सांस ली और जिस दिन नेहरू ने इस दुनिया को अलविदा कहा था, हिंदुस्तान में मातम सा छा गया था। बच्चे, बूढ़े, महिलाएं, हर कोई उनके लिए काफ़ी ज़्यादा रोने लग गए थे, क्योंकि नेहरू का योगदान को देश कभी नहीं भुला सकता। आशा है कि आपको आधुनिक भारत के निर्माता pandit jawaharlal nehru का जीवन परिचय पर हमारा आज का यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आज की जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि हम आपके लिए और भी लेटेस्ट biography आपके सामने प्रस्तुत कर सकें। जय हिंद, जय भारत।